किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल D farming में। किसान भाइयों, जब हमारे आलू की फसल 50 दिन के ऊपर की होती है तो उस समय हमें उसमें मुख्य रूप से तीन बातों का ध्यान रखना चाहिए, जिससे हमारी फसल के कंद का विकास अच्छी तरह से हो और हमें अधिक पैदावार मिल सके। किसान भाइयों, इस वीडियो में मैं आपको उन तीनों बातों के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं, तो आप इस वीडियो को एक बार पूरा ज़रूर देखें। इस वीडियो में आपके लिए बहुत ही अच्छी जानकारी मैं लेकर आया हूँ। जो किसान चैनल पर पहली बार आए, नीचे लाल अक्षरों में सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, पास में जो घंटी आती है उसे दबाएं ताकि आपको इसी प्रकार की खेती संबंधित वीडियो हमारे चैनल पर मिलती रहे। किसान भाइयों, 50 दिन के बाद आलू की फसल में आलू बनना शुरू हो जाता है। इस समय हमें मुख्य रूप से अपनी फसल में तीन बातों का ध्यान रखना है, जिससे फसल का विकास अच्छी तरह से हो, कंद का साइज बढ़े और कंद का आकार में वृद्धि के साथ हमें अधिक उत्पादन मिल सके। तो किसान भाइयों, 50 दिन के बाद हमें पहले चीज़ समझना होगी कि हमारी आलू की फसल को 50 दिन के बाद किसी भी प्रकार से नाइट्रोजन की आवश्यकता नहीं होती है। यानी कि 50 दिन के बाद आपको अपनी फसल में पहली तौर पर यूरिया का प्रयोग नहीं करना है। आप जितना भी यूरिया अपनी फसल में देना चाहते हैं आप 50 दिन के पहले पहले दे दें। 50 दिन के बाद आपकी फसल में किसी भी प्रकार से नाइट्रोजन यानी कि यूरिया की आवश्यकता नहीं होती है। अगर आप यूरिया का प्रयोग करते हैं तो इससे हमारी फसल को कोई फ़ायदा नहीं होता है। तो पहली चीज़ आपको यहाँ पर समझना होगी कि आपको 50 दिन के बाद अपनी फसल में यूरिया का प्रयोग किसी भी प्रकार से नहीं करना है। तो इसके बाद आपको दूसरी चीज़ का प्रयोग करना है कि 50 दिन के बाद हमारी फसल को मुख्य रूप से फास्फोरस और पोटास की आवश्यकता अधिक मात्रा में होती है। तो इस स्टेज में आप दूसरी बात का ध्यान रखना है आपको कि आप अपनी फसल में एनपीके के पानी में घुलनशील खाद एनपीके जीरो बावन चौंतीस या जीरो जीरो पचास का अपनी फसल में प्रयोग करें, क्योंकि इनमें मुख्य रूप से पोटास मौजूद रहता है। तो कंद वाली स्टेज में फसल को मुख्य रूप से पोटास की ज़्यादा आवश्यकता होती है। तो दूसरी बात आपको यह ध्यान में रखना है कि 50 दिन के बाद आपको अपनी फसल में एनपीके के जीरो जीरो पचास या जीरो बावन चौंतीस का उपयोग करना है, जिससे फसल को पोटास आसानी से मिल जाए और हमारे कंद का अच्छी तरह से विकास हो सके। इसके बाद तीसरी बात का आपको ध्यान रखना है कि 50 दिन के बाद आपकी फसल में मुख्य रूप से कंद बनना शुरू हो जाता है। कंद के अच्छी तरह से विकास, आकार में वृद्धि, पोषण अधिक प्राप्त करने के लिए आपको अपनी फसल में अच्छी तरह से नमी बनाए रखना बेहद ज़रूरी होता है, क्योंकि इस स्टेज में जो कंद होता है उसको पर्याप्त नमी की आवश्यकता होती है, जिससे कंद की साइज बड़ी हो सके, कंद का विकास अच्छी तरह से हो सके और कंद को अच्छी तरह से पोषण मिल सके। तो इस स्टेज में आपको लगभग 15 से 20 दिन की समय में आपको अपनी फसल में पर्याप्त नमी बनाए रखना है, जिससे कंद का विकास अच्छी तरह से हो सके और आकार में वृद्धि हो सके। क्योंकि इस स्टेज में अगर आप अपनी फसल में नमी बनाए नहीं रखोगे, यानी कि सही समय पर आप इसमें पानी नहीं दोगे, तो इससे हमारे कंद का विकास अच्छी तरह से नहीं हो पाएगा और कंद का आकार भी नहीं बढ़ पाएगा।
तो इस स्टेज में आपको तीसरी बात का ध्यान रखना है और आपको अपनी फसल में पर्याप्त नमी बरकरार रखना है, जिससे आपकी फसल का कंद का साइज आसानी से बढ़ सके, आलू की साइज बढ़े और कंद बढ़ने के साथ हमें अधिक उत्पादन भी मिल सके। तो इन तीन बातों का ध्यान आपको अपनी फसल में जब फसल आपकी 50 दिन की हो जाती है उसके बाद इन तीन बातों का आपको ध्यान रखना होता है। अगर आप इन बातों का ध्यान रख लेते हैं तो आप आसानी से अपनी पैदावार को बढ़ा सकते हैं, अधिक उत्पादन अपनी फसल से ले सकते हैं। लेकिन अधिकतर किसान इन बातों का ध्यान नहीं रखते हैं, तो आप इन बातों का ध्यान अवश्य रखें। तो किसान भाइयों, ये थी छोटी सी जानकारी। आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को अधिक से अधिक किसानों तक शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नई वीडियो में। जय किसान।